दोस्तों नमस्कार। वो कहते हैं ना कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है। यही बात व्यापार पर भी लागू होती है। जैसे जैसे व्यापार में कंपटीशन बढ़ता जाता है, वैसे वैसे काम करना और मुश्किल होता जाता है। ऐसे में अपने व्यापार में अपनी परिस्थिति को बनाए रखना और बचाए रखना बहुत कठिन हो जाता है। इसीलिए ज़रूरत होती है ऐसी स्ट्रेटेजीज की जो हमारा कॉम्पिटिटर इस्तेमाल नहीं कर रहा है। आज मैं आपको बताने वाला हूं sales एंड मार्केटिंग की एक ऐसी स्ट्रेटेजी जिससे आसानी से अपनी sales को आप बूम कर सकते हैं। देखिए, अगर sales का वॉल्यूम बढ़ेगा तो आपका प्रॉफिट बढ़ेगा और प्रॉफिट मार्जिन बढ़ेगा तो आपके अंदर एक मोटिवेशन भी आएगा कि अपने business को नेक्स्ट लेवल लेकर जाना है। आज हम बात करते हैं टॉप थ्री ऐसी sales स्ट्रेटेजीज के बारे में जिसको हम हमारी कंपनी में इंप्लीमेंट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। एक स्मॉल स्केल से छोटी सी कंपनी कैसे large scale Metas overseas limited बनी, उसके पीछे सबसे बड़ा जो सीक्रेट है वो sales strategy का है। आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी और डीलरशिप शोरूम है और हम एक्सपोर्ट भी करते हैं, और ये केवल तभी संभव हो पाया है जब हमने सही तरीके से अपनी sales की स्ट्रेटेजी को डिजाइन किया है। आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं कि कौन से ऐसी तीन बेस्ट स्ट्रेटेजीज हैं जिनको इंप्लीमेंट करके हम sales के वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहली जो है ना, वो है रियल एक्सपीरियंस स्ट्रेटेजी। आज हर company real experience based strategy का इंप्लीमेंटेशन अपने business में कर रही है। आप देखिए, मोबाइल फोन खरीदने आप जाएं तो दो तरह की शॉप आपको मिलती हैं। एक वो जहां पे डब्बा पैक मोबाइल फोन रखे हुए हैं या डमी रखी हुई है, आप जाते हैं और अगर आप पूछते हैं कि मैं मोबाइल फ़ोन देखना चाहता हूं, उसके फीचर समझना चाहता हूं, उसका कैमरा चेक करना चाहता हूं, साउंड चेक करना चाहता हूं, डिस्प्ले देखना चाहता हूं, तो वो कहता है नहीं सर ये तो बॉक्स पैक है, या आप डमी देख लीजिए, इस तरह का होता है। लेकिन वहीं कॉम्पिटिशन के इस दौर में दूसरा शोरूम प्रोडक्ट को डिस्प्ले करता है, कहता है आप आइए मेरे यहाँ मोबाइल फ़ोन को टेस्ट कीजिए, कैमरा देखिए, साउंड क्वालिटी देखिए, फीचर्स देखिए, वीडियोस देखिए, स्पीड देखिए, उसको मतलब टेस्ट एंड ट्रायल में उसको फील कीजिए, एक्सपीरियंस कीजिए। तो क्या आपको लगता है कि दोनों में से किसकी सेल अधिक होगी? जी हाँ, सबसे ज़्यादा सेल जो होगी वो उस व्यक्ति की होगी जहां पर एक्सपीरियंस कस्टमर ने प्रोडक्ट को किया है। एप्पल भी इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है। एप्पल स्टोर्स पर आप जाएंगे तो हर तरह के प्रोडक्ट आपको एक्सपीरियंस के लिए डिस्प्ले में मिल जाएंगे, तो आपके खरीदने की जो इच्छा है ना, जो डिज़ायर है, वो और बेहतर तरीके से निकल कर आएगी। इसीलिए सबसे पहला काम क्या करना है, अगर आपका business इस तरह का है जहां आपके प्रोडक्ट या सर्विसेज को एक्सपीरियंस कराया जा सकता है तो आप ज़रूर कराएं। उसके लिए क्या होगा, आप अपने कंज्यूमर को ट्रायल पैक्स दीजिए कि भाई ये फॉर एग्जांपल कोई ईटेबल फूड आइटम आपकी है तो कुछ छोटा सैंपल उसको दीजिए खाने के लिए। ये सिद्धांत ना पुराने ज़माने में भी इस्तेमाल होता था। पहले जब हम शॉपकीपर के पास जाते थे तो वो कहता है अरे भाई साहब ऑर्डर दो मत दो, लेकिन ज़रा चख के तो देखो। और जैसे ही वो ग्राहक उस बर्फ़ी का पीस या उस स्वीट या उस आइसक्रीम का या जो भी चीज़ वो है उसका जैसे ही टेस्ट करता रहा पीस, तो वो कहता रहा यार ये तो बहुत बढ़िया, चलो दो किलो पैक कर दो। तो इसका मतलब जो ट्रायल सिस्टम है ना, वो एक व्यक्ति के मन में उस चीज़ को एक्सपीरियंस करने के बाद उसकी इच्छा को और ज़रा बढ़ा देता है और वो खरीदने के लिए मजबूर हो जाता है। तो ट्रायल किस तरह से आप अपने कस्टमर को करा सकते हैं, ये आप ज़रूर एक्सपीरियंस कीजिए। नेक्स्ट जो है सैंपल। कई बार क्या होता है, ट्रायल कराने के साथ साथ कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जिसके कुछ सैंपल दिए जाते हैं।
जैसे मान लीजिए आप वॉशिंग पाउडर बनाते हैं, आप डिटर्जेंट पाउडर बनाते हैं और कोई लेडी आपकी शॉप पर आती है, तो आप ये तो कह नहीं सकते कि मैडम यहाँ पर धो के देख लीजिए। तो आप क्या कहेंगे, मैं आपको ट्रायल सैशे दे देता हूँ, आप घर ले जाइए, कपड़े धोकर देखिए, अच्छा लगता है तो हम आपको आपकी ज़रूरत के हिसाब से आपको प्रोडक्ट दे देंगे, है ना। या जैसे जिम में जो लोग वर्कआउट करते हैं, वो जब जिम के स्टोर पर जाते हैं जहाँ सप्लीमेंट्स खरीदते हैं, वहाँ पर उनको ट्रायल सैशे मिल जाते हैं, प्रोटीन से रिलेटेड और भी बहुत सारे प्रोडक्ट से रिलेटेड। वो खाते हैं, टेस्ट कर, टेस्ट करते हैं तो उनको अच्छा लगता है तो वो ऑर्डर प्लेस कर देते हैं। तो आप किस तरह से सैम्पलिंग कर सकते हैं, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है बिजनेसेस में। और हमारे बिजनेस में तो खासकर एक व्यक्ति जो दो चार पाँच लाख रुपए से लेकर दस बीस पचास लाख तक की मॉडुलर किचन लेने आता है, वो चाहता है कि ऐसे प्रोडक्ट को मैं एक्सपीरियंस करूँ, वहाँ पे जाके डेमोस्ट्रेशन देखूँ। तो हम डेमो का सहारा लेते हैं, क्योंकि हमारे वाले केस में ऐसा तो है नहीं कि ट्रायल के लिए घर पर किचन लगा दिया, दस पाँच साल यूज़ करके देखिए बढ़िया लगेगा तो फिर आप ऑर्डर दीजिएगा। तो हम ट्रायल नहीं कर सकते, हम सैंपल दिखा सकते हैं या हम डेमोस्ट्रेट कर सकते हैं, डेमो दिखा सकते हैं। और डिस्प्ले शोरूम बने हुए हैं, कंज्यूमर जाता है वहाँ डिस्प्ले देखता है, डेमो देखता है, सैंपल देखता है, पसंद आता है तो ऑर्डर प्लेस करता है। दूसरा टेस्टर, कई चीज़ों में आप उस प्रोडक्ट को टेस्ट करने के लिए, वो एक तरह से सैंपल वाली बात है कि कुछ टेस्टर्स बने होते हैं जिनसे आप टेस्ट कर सकते हैं। जैसे अगर आप फ्लेवर्ड बेस्ड कोई प्रोडक्ट बनाते हैं तो अलग-अलग तरह के फ्लेवर का छोटा-छोटा टेस्टर आपका बना हुआ है, ये ऑरेंज फ्लेवर है, ये मैंगो फ्लेवर है, ये पाइनएप्पल फ्लेवर है, तो इस तरह के फ्लेवर्स को टेस्ट कर सकता है, जिससे वो कस्टमर लेने के लिए तैयार हो जाता है, है ना, जो भी फ्लेवर उसको पसंद आए। और आपके पास एक रिजल्ट भी आ जाता है कि इन सभी टेस्टर्स में से सबसे ज़्यादा डिमांड किस प्रोडक्ट की आती है, ताकि उसका प्रोडक्शन बढ़ाया जा सके, उसकी क्वालिटी को और इंप्रूव किया जा सके। तो ये जो रियल एक्सपीरियंस बेस्ड स्ट्रेटेजी है, ये हर बिजनेस में इंप्लीमेंट हो सकती है, बशर्ते आपको केवल ये देखना है कि आपके अपने प्रोडक्ट को आपको किस तरह से डेमोस्ट्रेट कराना है, चाहे ट्रायल बेसिस पर, सैंपल बेसिस पर, डेमो बेसिस पर या टेस्टर बेसिस पर। एक बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी है, ज़्यादातर बिजनेस में काम करती है। Next, contest participation based strategy. अभी ग्राहक का जुड़ाव ना विज्ञापन को देख के कभी भी कंपनी से नहीं होता है। वो कब होता है? जब उसका इन्वॉल्वमेंट होता है। अब वो इन्वॉल्वमेंट किस तरह से हो सकता है कि आपने अपने प्रोडक्ट या सर्विस से संबंधित या कस्टमर की जरूरत से संबंधित या उसकी प्रॉब्लम से संबंधित कोई एक ऐसा कॉन्टेस्ट रख दिया जिसमें वो पार्टिसिपेट करे, और सामने से जब कस्टमर पार्टिसिपेशन करता है तो आपको मिलने वाला रिजल्ट और बेहतर होता है। वो क्या हो सकता है? ऑफलाइन कॉन्टेस्ट, कि आपने अपने शोरूम पर, अपने आउटलेट पर कोई कॉन्टेस्ट रखा है कि आप आएंगे, हम ये गेम खिलाएंगे या एक एक्टिविटी कराएंगे, जो उसका विनर होगा वो प्रोडक्ट के सैंपल लेके जाएगा या उसको हम इतना स्पेशल डिस्काउंट देंगे। या ऑनलाइन कॉन्टेस्ट भी हो सकता है कि आपने उसका कोई गूगल फॉर्म बनाया हुआ है, Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram, YouTube, इसके थ्रू आपने कोई कॉन्टेस्ट डिजाइन कर दिया, लोग ऑनलाइन कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और उनमें से जो विनर निकलते हैं उन विनर्स के फोटोग्राफ्स, उन विनर के अवार्ड्स जब आप उनके साथ शेयर करते हैं तो वो लोग उसको ऑफलाइन प्रमोशन में, ऑनलाइन प्रमोशन में भी इस्तेमाल करते हैं। उसके अलावा रेफरल कॉन्टेस्ट क्या होता है, जो आपके सेटिस्फाइड क्लाइंट्स हैं अगर आप उनसे रेफरेंसेस मांगते हैं तो कई बार वो नहीं देते हैं, आसानी से नहीं देते हैं। तो आपको क्या करना है, आपने कॉन्टेस्ट निकाला हुआ है कि हमारे प्रोडक्ट को यूज़ करो और पाँच लोगों को रेफर करो, उनमें से नंबर ऑफ मैच्योरिटी जितनी ज़्यादा होंगी, जिसका टोटल sales वॉल्यूम बड़ा होगा या नंबर ऑफ रेफरल ज़्यादा होंगे या डील मैच्योरिटी ज़्यादा होगी, उनको हम फर्स्ट सेकंड थर्ड रैंक देकर अवार्ड देने वाले हैं। वो अवार्ड कुछ भी हो सकता है, आपके प्रोडक्ट के सैंपल्स हो सकते हैं, कुछ गिफ्ट हो सकते हैं, कुछ मोमेंटोज, ट्रॉफी, सर्टिफिकेट्स ये हो सकते हैं। तो रेफरल बेस्ड कॉन्टेस्ट भी आप कर सकते हैं। टेस्टिमोनियल बेस्ड कॉन्टेस्ट कि आपने क्या कहा कि अगर आप हमारे वैल्यूएबल कस्टमर हैं, आपने हमारे प्रोडक्ट या सर्विस को यूज़ किया है, तो आप अपना टेस्टिमोनियल रिकॉर्ड कीजिए, हम उसको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर डालेंगे और साथ में आपके साथ भी शेयर करेंगे। जिस टेस्टिमोनियल को सबसे ज़्यादा लोग पसंद करेंगे, व्यूज़ करेंगे या कमेंट्स करेंगे या लाइक करेंगे, उन पर हम एक कॉन्टेस्ट चलाएंगे और उस कॉन्टेस्ट के आधार पर आपको गिफ्ट्स देने वाले हैं। इससे क्या होगा कि आपका कंज्यूमर जब आपके प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में किसी अन्य व्यक्ति को बताता है ना, तो वहां पर आपकी क्रेडिबिलिटी और स्ट्रांग हो जाती है, बशर्ते आप अपने बारे में खुद ही बोलते रहें। तो क्रेडिबिलिटी जब स्ट्रांग होती है तो उससे आपकी जो sales की आ, sales का जो वॉल्यूम है वो तेज़ी से बढ़ना शुरू हो जाता है। तो ये भी एक अच्छी स्ट्रेटेजी है। उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, ऑफर विद लिमिटेड पीरियड या फेस्टिव बेस्ड ऑफर्स आप निकाल सकते हैं। आज काफ़ी सारी कंपनीज इसका इस्तेमाल करती हैं। बहुत लंबे समय पहले आर्चीज ने इस कंसेप्ट को लॉन्च किया था और वो क्या करते थे, आने वाले अलग अलग फेस्टिव पर अलग अलग ऑफर, अलग अलग डिस्काउंट, अलग अलग स्कीम्स लॉन्च करते थे। आप देखिए हर कंपनी इस तरह का कर रही है। जो लोग अपने बिजनेस को सिस्टमेटिक तरीके से नहीं कर रहे ना, केवल वही इस चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे। आज हमारी कंपनी भी अलग अलग समय पर, अलग अलग सीजन पर, अलग अलग सेशन पर, अलग अलग डेज के हिसाब से कस्टमर के लिए अलग अलग स्कीम्स हम लोग निकालते हैं। जैसे न्यू ईयर स्कीम है, वैलेंटाइन वैलेंटाइन डे स्कीम है, विंटर स्कीम है, समर स्कीम है, पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी स्कीम है, रक्षाबंधन स्कीम है, मानसून ऑफर है, वेडिंग ऑफर है कि वेडिंग सीजन चल रहा है तो आपने एक अलग ऑफर निकाली हुई है। तो ये जो स्कीम्स एंड ऑफर्स होती है ना, ये कस्टमर को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं। आप देखिए अमेजोन जैसी कंपनी ब्लैक फ्राइडे निकालती है या मानसून sales निकालती है, तो वहां पर क्या होता है, उस ड्यूरेशन में sales का वॉल्यूम बढ़ जाता है। और जिस भी ड्यूरेशन में sales का वॉल्यूम बढ़ता है, वहां आपको सबसे बड़ा फायदा क्या होता है कि उस बात उस समय की जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है वो बहुत कम हो जाती है आपके लिए। क्यों? क्योंकि ऑपरेटिंग कॉस्ट पूरे साल लगभग सेम रहने वाली है। जब sales का वॉल्यूम ज़्यादा होगा तो अनुपातिक खर्चा कम हो जाएगा, जिसकी वजह से आपका बिजनेस तेजी से प्रोग्रेस की ओर जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये वो तीन ऐसी स्ट्रेटेजी है जिनका इंप्लीमेंटेशन हम खुद भी अपनी कंपनी में करते हैं। इसीलिए तो हम एक्सपेंशन के माध्यम से तेजी से अपने बिजनेस को डेवलप कर पाए हैं। और आप लोग जानते हैं कि मेरे जीवन का उद्देश्य कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके, और वो केवल तभी संभव है जब हम सही तरीके से लोगों को गाइड करें, उनकी मेंटोरशिप करें, उनको बताएं कि कौन सी सक्सेस कैसे हासिल की जा सकती है। उसके लिए हम काफ़ी सारे कोर्सेज भी रन करते हैं, जैसे ROPE, result oriented programme for entrepreneurs, next training programme, workshop या सेमिनार कब, कहां, किस राज्य में है, उसकी जानकारी के लिए आप हमारी टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। कंपटीशन के इस दौर में कौन फर्स्ट मूवर होगा ये इंपॉर्टेंट नहीं है, कौन फास्ट मूवर होगा वो इंपॉर्टेंट है। इसीलिए इस नॉलेज को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैब करने के लिए जल्दी से वीडियो तक पहुंचे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।